Hello friends, welcome to my channel. तो ये बेस्ट मिस्टेक का थर्ड पार्ट है। अगर आपने इसके पहले के पार्ट नहीं देखे तो मैं आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगी, आप वहां जाकर देख सकते हैं। So without wasting any time इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो जैसा कि हमने पिछले एपिसोड में देखा था कि योंगदो अपनी दोस्त का पर्स ढूंढने के लिए बार में गई थी, जहां उसने जूहो को देखा था। अगले दिन जब वो स्कूल में आती है तो वो जिहानो के दोस्त जूहो से इस बारे में पूछना चाहती थी, बट उसके बाद उसे लगता है कि जूहो एक बहुत ही सुधरा लड़का है, इसीलिए वो तो कभी भी बाहर में जा नहीं सकता है। फिर योंगदो को लगता है कि शायद उसने जूहो की तरह किसी और लड़के को वहाँ पर देखा होगा, बट उसके बाद जूहो खुद ही उसके सामने जाता है और अपना चश्मे निकालता है। फिर उससे बोलता है कि तुमने कल मुझे देखा था ना? फिर योंगदो कहती है कि हाँ, मैंने तुम्हारी तरह एक लड़का देखा तो था, लेकिन क्या वो तुम ही थे? तो जूहो बोलता है कि हाँ, वो मैं ही था, मैंने जैसे ही तुम्हारी तरफ देखा तुम वहाँ पर से भाग गई। उसके बाद योंगदो बोलती है कि तुम स्कूल में तो बहुत सुधरे हुए लगते हो, बट तुम बाहर इतने स्केरी लड़कों के साथ क्या कर रहे थे? उसके बाद जूहो उसके सामने आता है और वो अपनी टाई खोलने लग जाता है। तो योंगदो बहुत ज्यादा नर्वस हो जाती है और उसे समझ में नहीं आता है कि जूहो ये सब क्या कर रहा है। फिर योंगदो कहती है कि मुझे माफ कर दो, मैं तुम्हें इग्नोर मारकर वहाँ पे से भाग गई, बट तुम इतनी छोटी सी बात पे अपने कपड़े क्यों निकाल रहे हो? तो जूहो उसकी बात सुनकर हंसने लग जाता है और उसके बाद वो उसे अपना टैटू दिखाता है और बोलता है कि मुझे टैटू बनाना बहुत ही ज्यादा पसंद है और मेरा ड्रीम है कि मैं एक टैटूइस्ट बनूं। उसके बाद वो यांगदो के सामने बैठता है और उसे अपनी पूरी कहानी बताता है और उसे बताता है कि उसका ड्रीम था कि वो एक टैटूइस्ट बने। इसके लिए वो अपना स्कूल भी छोड़ना चाहता था, लेकिन उसके मॉम डैड उसके ड्रीम के खिलाफ थे, क्योंकि बचपन से जूहो पढ़ने में बहुत ही होशियार था और अपनी क्लास में हमेशा टॉप करता था। इसीलिए उसके मॉम डैड चाहते थे कि वो टैटूज बनाना छोड़कर अपनी पढ़ाई पर ध्यान दे और अपनी लाइफ में कुछ और भी अच्छा करे। बट समय बीतता रहा और मेरा ड्रीम अभी भी वही था। भले ही मैं स्कूल में पढ़ने में बहुत अच्छा था, लेकिन मैंने अपनी स्कूल लाइफ कभी भी इंजॉय नहीं की है। इसीलिए मैंने अपने पेरेंट्स से डील की कि अगर मैं अच्छे मार्क्स से ग्रेजुएट हो जाऊंगा तो वो मुझे मेरा पैशन फॉलो करने देंगे। इसीलिए मैं हमेशा स्कूल आता हूँ और अपने रिकॉर्ड्स बिल्कुल परफेक्ट रखता हूँ ताकि मैं अपने ड्रीम को पा सकूँ और मेरे पेरेंट्स भी उसमें मेरा साथ दें। तभी तो स्कूल में मैं तुम्हारा सीधा साधा क्लास प्रेसिडेंट और स्कूल के बाहर मैं वो हूँ जो मैं बनना चाहता हूँ। उसके बाद जूहो यांगदो को बताता है कि ये एक सीक्रेट है और वो ये किसी को भी ना बताए। तो यांगदो उसे बोलती है कि अगर ये सीक्रेट है तो तुमने ये मुझे क्यों बताया? तो जूहो उसे बताता है कि मुझे लगा कि मुझे ये सीक्रेट तुम्हें बताना चाहिए क्योंकि तुम एक बहुत ही अच्छी लड़की हो जिस पर मैं ट्रस्ट कर सकता हूँ और मैं तुम्हें अपनी कुछ भी बात बता सकता हूँ। और वैसे भी मैं बहुत लंबे टाइम से चाहता था कि मैं ये बात किसी को बताऊं, लेकिन मुझे कभी किसी पे ट्रस्ट ही नहीं हुआ और मुझे ऐसा लगा कि अगर मैं उन्हें ये बात बताऊंगा तो कहीं वो मेरा मजाक ना उड़ाए। बट पता नहीं मुझे ऐसा क्यों लगा कि मुझे ये बात तुम्हें बतानी चाहिए और मैंने ये बात तुम्हें बता दी। और वैसे भी तुमने मुझे उस बार में देख लिया था और अगर तुम्हें ये सच्चाई पता नहीं होती तो तुम मेरे बारे में पता नहीं क्या क्या सोच रही होती। कल जब मैं बाहर में था तो मैंने ग्रीन बैग देखा, तभी मैं समझ गया था कि वो तुम ही हो। और आज जब मैंने तुम्हारा फेस देखा तो मुझे पता ही चल गया था कि वो तुम ही थी।
जिसे मैंने कल देखा था। फिर उसके बाद योंगदो जुहो की बात सुनकर हंसने लग जाती है और बोलती है कि तुम बिल्कुल भी टेंशन मत लो, तुम्हारा सीक्रेट मेरे पास बिल्कुल सेफ रहेगा, मैं ये बात किसी को भी नहीं बताऊंगी। उसके बाद जुहो यांगदो के सामने फ्रेंडशिप का हाथ आगे बढ़ाता है तो यांगदो भी जुहो से हाथ मिलाती है और वो दोनों काफी अच्छे दोस्त बन जाते हैं। उसके बाद यांगदो अपने घर पे आती है और वो थोड़ा लेट सोती है, इसीलिए सुबह उसकी आंख नहीं खुलती है। फिर वो जैसे सुबह उठती है तो वो देखती है कि उसे स्कूल के लिए बहुत ज्यादा लेट हो गया है। योंगदो अपनी स्कूल के लिए आज तक कभी भी लेट नहीं हुई थी और आज फर्स्ट टाइम था जब योंगदो अपने स्कूल के लिए लेट हो गई थी। तो उसके बाद वो अपने टीचर की तरफ देखती है तो उसके टीचर सभी बच्चों को बहुत डांट रहे होते हैं जो लेट में आए होते हैं और उन्हें पनिशमेंट भी दे रहे होते हैं। तो योंगदो ये सब देखकर बहुत ज्यादा डर जाती है और उसे कुछ भी समझ में नहीं आता है कि वो इस सिचुएशन में क्या करे। तो वो दूर से ही थोड़ी देर तक उन्हें देखती है, तभी वहाँ पर जियान हू आ जाता है। तो योंगदो उसे रोकती है और बोलती है कि आज मुझे स्कूल के लिए बहुत ज्यादा लेट हो गया है, तुम्हें तो हमेशा लेट आने का एक्सपीरियंस है ना, मुझे कुछ तो बताओ कि मैं इस सिचुएशन में क्या करूं, हम दोनों ही आज स्कूल के लिए बहुत ज्यादा लेट हो गए हैं। तो जियान हू बोलता है कि मेरे पास आंखें हैं, मैं टाइम देख सकता हूँ और तुम्हारे लिए स्कूल के लिए लेट हुई होगी, मैं बिल्कुल सही टाइम पर आया हूँ। तो योंगदो उसे बोलती है कि तुम्हें टीचर से डांट खाने का इतना ज्यादा एक्सपीरियंस हो गया है क्या, तुम्हें बिल्कुल भी डर नहीं लग रहा है? तो जियानो उससे बोलता है कि तुम्हें किसने कहा कि मैं टीचर के सामने से जाऊंगा, मैं स्कूल के पीछे जो दीवार है ना उसमें से जंप कर कर जाऊंगा। तो यांगदो उससे बोलती है कि प्लीज मेरी भी हेल्प कर दो, मैं भी तुम्हारे साथ आऊंगी। तो जियानो बोलता है कि तुम पागल हो गई हो क्या, तुम जंप भी कर पाओगी? फिर योंगदो बोलती है कि प्लीज प्लीज मेरे साथ ऐसा मत करो, मैं आज तक कभी भी स्कूल में एक दिन के लिए भी लेट नहीं हो रखी हूँ, मैं चाहती हूँ कि मैं अपना रिकॉर्ड कभी भी ना तोड़ूं, बस तुम मेरी एक बार हेल्प कर दो, उसके बाद मैं तुमसे कभी भी हेल्प नहीं मांगूंगी और तुम्हें कभी भी परेशान नहीं करूंगी, बस एक बार मेरी हेल्प कर दो। तो जियान हू उसे अपने साथ लेकर जाने के लिए तैयार हो जाता है। उसके बाद जियान हू तो आसानी से दीवार पर चढ़ जाता है और उसने ऑलमोस्ट तो पूरी दीवार पार कर ही चुकी थी, बट वो उसके बाद योंगदो की तरफ देखता है तो योंगदो तो दीवार पर चढ़ ही नहीं पाती है। वो बार बार दीवार पर चढ़ने की प्रैक्टिस करती है लेकिन वो एक भी बार दीवार पर चढ़ नहीं पाती है। तो उसके बाद जियान उसे देखता है और दोबारा नीचे आ जाता है और बोलता है कि तुम्हें स्कूल में जल्दी से जाना है या नहीं। तो योंगदो बोलती है कि हाँ मुझे जाना है, अगर मैं नहीं गई तो मुझे पनिशमेंट में पूरा स्कूल साफ करना पड़ेगा। उसके बाद वो दोबारा दीवार पर चढ़ने की कोशिश करती है लेकिन उसके बाद भी वो नहीं चढ़ पाती है। तो जियान उससे बोलता है कि तुम तो नहीं चढ़ पा रही हो, एक काम करो कि तुम यहाँ से घर चली जाओ, मैं तो जा रहा हूँ। तो योंगदो उसे बोलती है कि प्लीज मुझे छोड़कर मत जाओ। उसके बाद वो दोबारा दीवार पर चढ़ने की कोशिश करती है लेकिन उसके हाथ पर चोट लग जाती है। तो जियानो उसे बोलता है कि तुम रुको और अपना बैग निकालो। योंगदो को लगता है कि वो उसे बैग निकालने के लिए इसलिए बोल रहा है ताकि वो उसके बैग से उसके पैसे निकाल सके। तो योंगदो उससे बोलती है कि मेरे पास पैसे नहीं है, मैं तुम्हें अपना बैग नहीं दूंगी। उसके बाद जियानो उससे बोलता है कि तुम्हें क्लास में आना है या नहीं। तो योंगदो बोलती है कि हाँ आना है।
फिर उसके बाद वो जियान हो को अपना बैग निकाल कर देती है। तो जियान हो उसका बैग पकड़ता है और उसके बाद उसे अपना हाथ देता है। तो योंगदो को जियान हो का हाथ पकड़ने में थोड़ी सी हेजिटेशन होती है, बट वो भी क्या करती, उसे भी तो स्कूल में जाना था, इसीलिए वो जियान हो का हाथ पकड़ती है और किसी तरीके से वो दोनों स्कूल में पहुंच ही जाते हैं। तो योंगदो बहुत ही ज्यादा खुश हो जाती है और वो जियान हो को थैंक यू भी बोलती है उसकी हेल्प करने के लिए, और फिर उसे बताती है कि फर्स्ट टाइम मेरे स्कूल में लेट आने का एक्सपीरियंस बहुत ही अच्छा था और कहती है कि ठीक ही हुआ कि मैं तुम्हारे साथ लेट आई, थैंक गॉड आज तो मैं बची गई। फिर जियान उसे बोलता है कि कोई बात नहीं, और ऐसा कहकर जियान वहाँ पर से जाने वाला होता है। तब तक योंगदो उसे रोकती है और उसे हाई फाई देने के लिए बोलती है। तो जियानो को पहले तो कुछ समझ में नहीं आता है, लेकिन उसके बाद वो भी योंगदो को हाई फाई दे देता है। तो उसके बाद जब वो योंगदो के हाथों को टच करता है तो उसको एक अलग ही फीलिंग आती है जो शायद इससे पहले उसने कभी भी किसी लड़की के लिए फील ना किया हो। तो वो योंगदो को देखने लग जाता है। तो योंगदो उससे बोलती है कि क्या हुआ, तुम मुझे ऐसे क्यों देख रहे हो, जल्दी से क्लास में चलते हैं वरना क्लास खत्म हो जाएगी। और ऐसा कहकर योंगदो वहाँ पर से चली जाती है, लेकिन जियान हू अभी भी वहाँ पर खड़ी होकर योंगदो को ही देख रहा होता है और उसे योंगदो को देखकर बहुत ही अलग सी खुशी महसूस हो रही होती है। उसके बाद जियान हू अपनी क्लास में लेटा होता है, तभी वहाँ पर योंगदो आकर उसे उठाती है और उसे बताती है कि उसका बैग कहीं खो गया है, मैं कब से उसे ढूंढ रही हूँ लेकिन वो मुझे मिल ही नहीं रहा है, प्लीज मेरी हेल्प करो ना। तो जियान हो बोलता है कि तुम्हारा बैग तो अब गया, शायद उसे किसी ने चुरा दिया है, अब इसमें मैं क्या करूँ। तो योंगदो बोलती है कि प्लीज मेरी हेल्प कर दो, मेरा बैग किसी ने चुरा दिया है, उसमें मेरी नोटबुक्स थी, मेरे नोट्स थे और भी बहुत सारी चीजें थी, प्लीज मेरी हेल्प कर दो ना। उसके बाद जियान हो बोलता है कि मुझे परेशान मत करो, मुझे लेटने दो और अपनी शिकायत टीचर से जाके कर लो, मैं इसमें कुछ भी नहीं कर सकता हूँ। बट योंगदो वहाँ पे से जाती ही नहीं है और वो जियानो के पीछे लगी हुई होती है कि वो उसका बैग ढूंढे। कुछ ही देर बाद उनकी क्लास स्टार्ट हो जाती है और उनकी टीचर उन सभी को उनकी बुक ओपन करने के लिए बोलती है। सभी बच्चे बुक्स लेकर आए होते हैं, लेकिन योंगदो का तो बैग ही चोरी हो गया था, उसके पास बुक ही नहीं थी, तो उसे बहुत ही डर लग रहा होता है। जियान हो उसे देखता है तो जियान हो उसे अपनी नोटबुक दे देता है। तो योंगदो उससे बोलती है कि अगर तुम मुझे अपनी नोटबुक दे दोगे तो तुम्हें टीचर से डांट पड़ेगी। फिर योंगदो उसे बोलता है कि तुम मेरी नोटबुक चुपचाप से ले लो, मैं अभी थोड़ा सा सो रहा हूँ, और हाँ मेरे लिए साफ सुथरे नोट बनाना। ऐसा कहकर जियान हो लेट जाता है। उनकी मैम उन्हें पढ़ा रही होती है, तभी उनकी नजर जियान हो जाती है जो क्लास में लेटा हुआ होता है। तो उसकी मैम उससे उठने के लिए बोलती है और उससे कहती है कि तुम आज भी नोटबुक लेकर आना भूल गए ना। और फिर वो जियान हो को डांटने लग जाती है। जब योंगदो ये सब देखती है तो उसे बहुत ही ज्यादा बुरा लगता है। फिर उसके बाद उसकी मैम जियान हो को पनिशमेंट देती है और उसे दीवार के सामने खड़े होने के लिए कह देती है। तो योंगदो अपने नोट्स छोड़कर जियान हो की तरफ देखने लग जाती है। तो जियान हो उसे बोलता है कि तुम अपनी पढ़ाई पर ध्यान दो। तो उसके बाद योंगदो जियान हो के नोट्स लिखने लग जाती है। क्लास खत्म होने के बाद जियान हो क्लास से बाहर चला जाता है और योंगदो जियान हो को पूरी क्लास में ढूंढ रही होती है। तभी वो उसके दोस्त के सामने जाती है और उससे जियान हो के बारे में पूछ रही होती है। तो उसका दोस्त योंगदो को बताता है कि जियान हो तो अभी किसी काम से बाहर गया है। उसने मुझसे कहा था कि योंगदो को बोल देना कि वो उसकी नोटबुक उसकी डेस्क पर रख दे और अगर तुमने उसके नोट्स तुम्हारे फेस की तरह बेकार लिखे होंगे तो उसने कहा कि तुम उसके हाथ से गई। जियान हो के दोस्त की बातें सुनकर योंगदो को जियान हो पर बहुत ही ज्यादा गुस्सा आता है। उसके बाद वो जियान हो की नोटबुक उसके डेस्क पर रखती है और उसकी नोटबुक पर एक मुक्का मारती है और कहती है कि सच्ची में तुम एक बहुत ही गंदे लड़के हो, तुम्हें तो मैं बहुत ज्यादा मारूंगी। तभी वहाँ पर जूहो आता है और वो बोलता है कि अगर तुम ऐसे किसी को मुक्का मारोगी ना तो किसी को भी दर्द नहीं होगा। फिर योंगदो बोलती है तो मैं क्या करूं, जियानो कितना ज्यादा गंदा है, उसने मेरे बारे में कितना बुरा बोला है। वैसे तुम जियानो को मत बताना कि मैंने उसकी नोटबुक पर एक मुक्का मारा था। तो जूहो बोलता है कि जियानो उतना भी बुरा लड़का नहीं है जितना तुम उसे समझ रही हो। मैंने कहा ना उसकी कम्युनिकेशन स्किल्स अच्छी नहीं है लेकिन वो इंसान अच्छा है। तो योंगदो कहती है कि पर फिर भी मुझे तो जियान हो को देखकर थोड़ा डर लगता है, उसको देखकर कहाँ से लगता है कि वो एक स्टूडेंट है। उसने अपने हेयर बिल्कुल ब्लॉन्ड करवा रखे हैं और उसको देखकर ऐसा नहीं लगता है कि वो स्कूल में पढ़ने आता होगा। आज तक उसने कभी भी अपनी स्कूल की यूनिफॉर्म प्रॉपरली नहीं पहनी है। बट तुमने सही कहा कि वो स्केरी नहीं है लेकिन वो हम सबसे थोड़ा सा अलग है। तो जुओ बोलता है कि ये तो तुमने ठीक कहा, बट इसका मतलब ये है कि तुम और मैं एकदम सिमिलर है क्योंकि हम दोनों अपनी स्कूल की यूनिफॉर्म एकदम प्रॉपरली पहनते हैं और पढ़ाई में भी अच्छे हैं। तो योंगदो कहती है कि तुमने बिल्कुल ठीक कहा। वैसे जो बात मैंने जियानो के बारे में तुमसे अभी कही है वो बात तुम कभी भी जियानो को बताना मत, इस बात का ध्यान रखना कि ये हम दोनों के बीच का एक सीक्रेट है। फिर जुओ बोलता है कि पक्का मैं इस बात को कभी भी किसी को नहीं बताऊंगा। तो योंगदो उसे बोलती है कि मुझसे प्रॉमिस करो। तो उसके बाद वो योंगदो से प्रॉमिस करता है। बट जब वो दोनों ये सब बातें कर रहे होते हैं तभी कुछ ही दूर पर उन दोनों को जियान हो साथ में देख लेता है और उनकी सारी बातें सुन भी लेता है। जियान हो को ये सब सुनकर बहुत ही बुरा लगता है क्योंकि वो योंगदो को थोड़ा बहुत लाइक करने लग गया था और वो स्कूल से बाहर किसी और काम से नहीं बल्कि योंगदो के बैग को ढूंढने के लिए गया था और जिसने योंगदो का बैग चुराया था वो उससे उसका बैग भी छीन कर आता है, जिसके कारण योंगदो के बैग पर थोड़ी मिट्टी भी लगी होती है। तो जब जियान हो उन दोनों को साथ में देखता है तभी वहाँ पर उसकी दोस्त भी आ जाती है। तो वो जियान हो से बात करने की कोशिश करती है तो जियान हो उसे वहाँ पे से इग्नोर मारकर चला जाता है। उसके दोस्त को कुछ समझ में नहीं आता है कि जियान हो उसके साथ ऐसा बिहेव क्यों कर रहा है। उसके बाद वो भी योंगदो और जुहो को साथ में देख लेती है। उसे भी ये सब देखकर बहुत ही ज़्यादा गुस्सा आ रहा होता है। तो चलिए फ्रेंड्स, आज के लिए बस इतना ही। बाकी का ड्रामा मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में सुनाऊंगी। तब तक के लिए बाय।